हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का welcome है आपके अपने इस चैनल पे, जहां पर आपको लगातार CUET PG की जो काउंसलिंग है उसकी अपडेट देखने को मिलती है। तो आज के इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं बिना टाइम गवाए। जैसा कि मैंने आपको बोला है कि इस वीडियो के अंदर हम लोग देखने वाले हैं कि आप लोग JNU की काउंसलिंग कैसे करवाएंगे बिना किसी मिस्टेक के। तो चलिए अपनी इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको काउंसलिंग करवाने के लिए इस ऑफिशियल वेबसाइट पे आना होगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं jnuee.jnu.ac.in, ठीक है। यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट लिंक्स के जो सेक्शन है वो दिखाई दे रहे होंगे। यहाँ पर 3 सेक्शन है। देखिए, अगर आप वीडियो को भगा भगा के देखेंगे आपको कुछ भी नहीं समझ में आएगा और आप मिस्टेक कर देंगे। आपका कौन सा कोर्स है तो उसके लिए अलग सेक्शन है, उसी सेक्शन में आपको काउंसलिंग करवानी होगी। तो मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि इस वीडियो को प्लीज़ आप पूरा वॉच करिए, भगा भगा के बिल्कुल मत देखना। पहला यहाँ पर ऑप्शन है click here to apply for MA, MSc और MCA। अब अगर आपका MA के अंदर जैसे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस ये सारे कोर्सेस है, MSc physics, chemistry ये सारे कोर्सेस है, तो आप इस वाले पे क्लिक करेंगे। या फिर आपका यहाँ पर दूसरा दिया हुआ है, यहाँ पर दिया हुआ है click here to apply for MTech, MPH और PG diploma, ठीक है। अगर आप इनमें अप्लाई करना चाहते हो तो ये वाला करना, ना कि ऊपर वाला। इसके लिए यहाँ पर दिया हुआ है click here to apply for advance diploma in mass media. अगर आप एडोब वाले कोर्स में है तो ये वाला ऑप्शन आप सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो ये आपको ध्यान देना। देखिए प्रोसेस सब में सेम ही है, इसलिए मैं एक को यहाँ पे क्लिक करके और एक का प्रोसेस समझा दूंगा, वो सब के लिए सेम ही होगा, ठीक है। तो हम लोग ऊपर वाले पे क्लिक करते हैं। अब हम इस पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। आपको क्लियर कर दूं कि यहाँ पर जो है 4 स्टेप आपको जो है वो फॉलो करने। पहला आपका पर्सनल डिटेल है, दूसरा क्वालिफिकेशन डिटेल है, तीसरा डॉक्यूमेंट अपलोड करने का है और चौथा आपका पेमेंट करने का है। अगर डॉक्यूमेंट की बात करें तो केवल 2 ही डॉक्यूमेंट आपके लगेंगे। एक आपका फ़ोटो लगेगा, फोटोग्राफ, दूसरा आपका सिग्नेचर। जी हाँ, इसके अलावा ना आपको अभी OBC NCL चाहिए, ना अभी आपको EWS चाहिए, ना अभी आपको PWD का चाहिए, ना SC का चाहिए, ना ST का चाहिए। कोई भी सर्टिफिकेट अभी आपको नहीं चाहिए, बस आपको बताना है। अगर आप OBC NCL में तो OBC NCL बताइए, EWS में तो EWS बताइए, PWD में है तो PWD बताइए, SC में है तो SC या फिर ST में है तो ST। ये आपको बताना है। अभी डॉक्यूमेंट कुछ भी नहीं मांग रहा है सिवाय फ़ोटो और सिग्नेचर के। जब आपका कट ऑफ आएगा, जब आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा, उसके बाद ये सारी चीज़ें मांगेगा। तो अभी आपको बिल्कुल भी पैनिक नहीं करना है, अपने नंबर के अकॉर्डिंग क्या करना है, आपको फॉर्म को फिल करना है, ठीक है। एक एक चीज़ बारीकी से मैं क्लियर कर रहा हूँ ताकि आपका इस वीडियो को देखने के बाद कोई भी डाउट नहीं बचे। तो यहाँ पर आपका कोई भी डाउट मुझे नहीं लगता कि रह गया है ये कैटेगरी वाले को लेके। अभी आपको बस बताना है कैटेगरी कौन सी है आपकी, बाकी डॉक्यूमेंट अभी आपका नहीं लगेगा। जब आपका सिलेक्शन हो जाए या फिर आपको लग रहा है कि सिलेक्शन होगा मेरा, तो आप फॉर्म भरने के बाद बनाना स्टार्ट कर दीजिए। 1 अप्रैल 2024 के बाद का डॉक्यूमेंट बनाइए OBC EWS का आपका, ठीक है।
अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, एक तो न्यू रजिस्ट्रेशन का है और एक साइन इन का है। अपने को क्या करना है, न्यू रजिस्टर करना है अभी, ठीक है। तो हम इसी पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर ये बता रहा है आपके फ़ी के रिगार्डिंग कि कितना फ़ी वगैरह लगेगा। तो यहाँ पे अगर आप जनरल के हैं तो 300 रुपये, EWS में है तो भी 300 रुपये और OBC के लिए है तो भी 300 रुपये। EWS वालों के लिए थोड़ा कम। यहाँ पे देखिए आप SC ST PWD के लिए यहाँ पर कितना है, 150 रुपये यहाँ पर चार्ज रखा गया है। फॉरेन नेशनल के लिए यहाँ पे 3320 रुपये रखा गया है चार्ज, ठीक है। ये है MA, MSc और MCA वाले कोर्सेज़ के लिए, यहाँ पर आप लोग ये देख सकते हैं गाइस, ठीक है। ये आपका रजिस्ट्रेशन फ़ीस है, काउंसलिंग फ़ीस है, ओके। अब ये सारा दिया गया है, पासवर्ड वगैरह आपको कैसे बनाना है। तो देखिए जब आप पहला स्टेप कंप्लीट करते हैं तो उसमें आपको कुछ डिटेल ये ऑटोमेटिक लेगा, जैसे क्या क्या लेगा वो अभी हम लोग देखते हैं। यहाँ पे आप एग्री बटन पे क्लिक करके क्लिक here to proceed पे क्लिक कर देना। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको क्या ध्यान देना है, यहाँ पे आपको अपना सही जो CUET का एप्लीकेशन नंबर है वो फिल करना है इस वाले कॉलम में, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है जो कि यहाँ पर फिल करनी है, और विदाउट एनी स्पेस। जैसे कि ठीक है, एक एक डाउट क्लियर करूँगा। जैसे मान लीजिए आपका यहाँ पर है 5/10/2002, तो अब आप ऐसे नहीं लिखना आपको इसको, ठीक है। आप क्या लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे इसको 05/10/2002, तब जाके एक्सेप्ट करेगा। जैसे कि यहाँ पर एग्जांपल के तौर पे दिया हुआ भी है, ठीक है। जैसे किसी का 24/8/2002 है तो उसको विदाउट स्पेस यहाँ पर देना है गाइस, ओके, स्पेस नहीं देना आपको। उसके बाद ये जो सिक्योरिटी कैप्चा देख रहे हो इसको आपको यहाँ पर फिल करना है और लॉगिन कर लेना है। अब जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो उसके बाद आपका कुछ डिटेल ये ऑटोमेटिक ले लेगा, जैसे नेम वगैरह है, ठीक है, ईमेल है, मोबाइल नंबर है, ठीक है, ये ले लेगा। और उसके बाद कैटेगरी का ऑप्शन है, तो कैटेगरी आप अपनी सुविधा के अनुसार जो भी आपकी कैटेगरी है, EWS में है तो EWS, SC में है तो SC, ST, आप अपनी कैटेगरी वहाँ से सिलेक्ट करिए। उसके अलावा यहाँ पर एड्रेस प्रूफ मांगेगा एक, तो एड्रेस प्रूफ में आप सही फिल करना, परमानेंट और प्रेजेंट, ठीक है, दो पूछेगा ये आपसे, तो अगर सेम है तो सेम कर देना। उसके बाद आपको पासवर्ड बनाना है, जो भी आप पासवर्ड रखना चाहे वो आप रख सकते हैं। लेकिन ध्यान से सुनना मेरी बात को, जो पासवर्ड आप बनाएंगे वहाँ पर, ठीक है, जो पासवर्ड आप बनाएंगे वो आपको याद भी रखना है। जब आपका यहाँ पर रिजल्ट जारी किया जाएगा तो उस समय आपको पासवर्ड की नीड होगी, ना कि एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ से आप निकालोगे। वहाँ पासवर्ड मांगता है गाइज, इसलिए पासवर्ड आपके संभाल के रखना, बहुत स्टूडेंट को बाद में दिक्कत आती है। ये छोटी छोटी बात है जो आपको कोई नहीं बताता, लेकिन मैं आपको ये चीज़ें क्लियर करता हूँ ताकि आपको बाद में समस्या नहीं हो, बाद में दिक्कत ना हो, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि पासवर्ड आपको बिल्कुल सही फिल करना है और सही आपको रखना है। आपका मोबाइल नंबर आप फिल करेंगे, वो नंबर फिल करना जिसमें रिचार्ज हो रखा है, सही है, आपने CUET वाले में भरा है, ताकि OTP आए आपके पास, OTP का दिक्कत आपको नहीं है। हालांकि आ रहा है, मैंने अभी ट्राई किया, जिसका रिचार्ज नहीं था उसका भी आया ही था।
बट फिर भी आप, मेरा सजेशन ये रहेगा कि केयरफुली फिल करेंगे, ठीक है। तो ये आप कर लेंगे। अब हम लोग सीधा लॉगिन करते हैं। मैं लॉगिन वाले बटन पे चलता हूँ और वहाँ से आपको बताता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे दो ऑप्शन थे, हम लोग साइन इन पे करते हैं। साइन इन पे करके यहाँ पे हम पासवर्ड फिल करेंगे। ये देखिए, ये पासवर्ड से ही मांगेगा वहाँ, इसलिए बोल रहा हूँ सही फिल करना। एप्लीकेशन नंबर यहाँ दर्ज करना है, पासवर्ड यहाँ दर्ज करना है, सिक्योरिटी कैप्चा यहाँ लगाना है और उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से लॉगिन कर लेंगे कैप्चा फिल करके। ओके, तो मैं ये प्रोसेस कंप्लीट करता हूँ गाइस, जस्ट 1 मिनट और हम लोग डायरेक्टली लॉगिन कर लेते हैं। तो गाइज़ जैसे ही आप लोग यहाँ पर लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ है एंटर मेल OTP, जो कि अभी वेरीफाई नहीं है। ऐसे यहाँ पर एक मोबाइल नंबर का भी होगा, ठीक है। यहाँ एक सेक्शन मोबाइल नंबर का भी होगा और सेम ये लिखा रहेगा। आप वेरीफाई करेंगे, यहाँ पे वेरीफाई का ऑप्शन रहेगा, तो आपके मोबाइल नंबर पे OTP जाएगा। जो भी OTP आपका गया है वो OTP आप यहाँ एंटर करेंगे, उसके बाद आप वेरीफाई कर देंगे, ठीक है। तो वो आपका यहाँ पे वेरीफाई का ऑप्शन आ जाएगा और आपका फॉर्म जो है वो आगे प्रोसेस करेगा। मैंने एक्चुअली इस फॉर्म में मोबाइल नंबर ऑलरेडी वेरीफाई कर दिया है, इसलिए मैं आपको ये वाला सेक्शन समझा रहा हूँ, क्योंकि मोबाइल नंबर वाला अब आएगा नहीं, वो वेरीफाई हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पे ये फॉर्म डायरेक्टली क्या बोल रहा है कि फ़ी पे करने के लिए, लेकिन जब आप मोबाइल नंबर वेरीफाई कर लेंगे तो यहाँ लिखा आ जाएगा कंटिन्यू एप्लीकेशन फॉर्म का, ऐसे करके तो आपको फॉर्म को कंप्लीट करना है। कितने स्टेप आएंगे, वो 4 स्टेप आएंगे। अब हम लोग उन चारों स्टेप पे चलते हैं और मैं आपको बताता हूँ कौन कौन से वो स्टेप है चारों, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं ये 4 स्टेप है। पहला आपका पर्सनल डिटेल का है, दूसरा आपका क्वालिफिकेशन डिटेल का है, तीसरा डॉक्यूमेंट अपलोड करने का है और चौथा पेमेंट करने का है। हम लोग एक एक को समझते हैं। पर्सनल डिटेल में देखिए, सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना जो नेम है वो फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना DOB date of birth जो है वो फिल करना है इस वाले कॉलम में। उसके बाद ये जेंडर पूछ रहा है, आप मेल फीमेल जो भी है आप वहाँ से सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद फादर्स नेम पूछ रहा है तो यहाँ पर आपको फादर्स नेम फिल करना है, यहाँ पर आपको मदर्स नेम फिल करना है। उसके बाद ये गार्जियंस नेम पूछ रहा है, ये मैंडेटरी नहीं है, आप अगर इसको खाली भी छोड़ेंगे तो भी चल जाएगा। देखिए जहाँ जहाँ यहाँ पर ये स्टार लगा हुआ है, ये देखिए जहाँ जहाँ ये रेड स्टार है वो आपको फिल करना ही करना है। यहाँ पे नेशनलिटी पूछ रहा है तो हमने इंडिया कर दिया, अगर आप अदर से तो आप अदर कर सकते हैं। आप अपना स्टेट फिल करेंगे, डोमिसाइल जो स्टेट है तो इस स्टूडेंट का उत्तर प्रदेश था तो यहाँ पे आ गया। उसके बाद यहाँ पर कैटेगरी पूछ रहा है, कैटेगरी क्या है आपका, ऐसी है तो ऐसी करेंगे, ठीक है, ऐसी है तो ऐसी कैटेगरी यहाँ पर आप फिल करेंगे। या फिर अगर आपका जो है OBC है तो OBC आप फिल करेंगे, ST है ST करेंगे, EWS है EWS करेंगे। जो भी आपका कैटेगरी है प्लीज़ आप अपनी सुविधा के अनुसार इसको फिल करेंगे। उसके बाद ये पूछ रहा है कि आप PWD में है तो आप PWD में है तो येस करेंगे इस वाले कॉलम में, नहीं तो आप नो करेंगे। हमने नो कर रखा है क्योंकि हम PWD में नहीं है। फिर यहाँ पे आपको ये प्रॉब्लम है तो आप येस, अदरवाइज़ जो है आप नो करेंगे। अगर आप यहाँ पे देखिए डिफेंस में आते हैं तो आप येस करेंगे। अब डिफेंस में कौन आते हैं ध्यान से सुनना, जैसे कि मान लीजिए कि आपके पेरेंट्स आर्मी में रहे हैं, ठीक है, तो उनके पास सर्टिफिकेट होता है, उनको पता होता है। तो अगर आपका ऐसा कुछ सीन है डिफेंस में आते हैं आप, तो प्लीज़ आप येस करिएगा, अदरवाइज़ आप नो कर सकते हैं। आप एक बार JNU का जो पॉलिसी वाला प्रोस्पेक्टस है उसको पढ़ लीजिए, उसमें दिया हुआ है सारी कैटेगरी, आप कौन सी कैटेगरी में आते हैं वो भी दिया हुआ है, तो आप वहाँ से देखेंगे। एक एक चीज़ तो मैं नहीं बता पाऊँगा, बट मैंने हिंट दे दिया आप कहाँ से देखेंगे, वहाँ से आप देख लेना, पता चल जाएगा। ओके, वरना आप अपने पेरेंट्स को पूछ सकते हैं, अगर वो आर्मी में है तो उनको पता है उनका कैटेगरी कौन सा था, उनके पास उनके सर्टिफिकेट पे सब कुछ लिखा हुआ होता है। आप कश्मीरी माइग्रेंट है तो येस करेंगे, अदरवाइज़ आप नो करेंगे। हमने नो कर दिया है, ठीक है। आप कहाँ से बिलोंग करते हैं, रूरल एरिया से करते हैं, अर्बन से करते हैं, वो आप अपनी सुविधा के अनुसार करेंगे, मतलब आप गांव में रहते हैं या सिटी में रहते हैं। इनकम ग्रुप पूछ रहा है आपका कौन सा है, कितना आपका इनकम है, वो फैमिली इनकम, तो आप यहाँ से उसको अपनी सुविधा के अनुसार सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद ये BPL category का पूछ रहा है, तो अगर आप BPL में है तो येस करेंगे, अदरवाइज़ नो करेंगे। हमने नो कर दिया क्योंकि हम BPL category में नहीं आते हैं। उसके बाद ये डिप्रिवेशन पॉइंट है, बस यही मेन पॉइंट है, ध्यान रखना। इसके लिए JNU ने अपने प्रोस्पेक्टस में पूरा लिस्ट दे रखा है, यहाँ पे पूरा लिस्ट दे रखा है, डिस्ट्रिक्ट वाइज दे रखा है, यहाँ पे क्वार्टर 1 क्वार्टर 2 करके ऐसे है। मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। बाकी उस वीडियो का मैं लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जिससे आपको आसानी हो जाए। तो आप गर्ल्स है तो मोस्टली यहाँ पर यस आप कर सकते हैं, बाकी आप एक बार और देख लेना। यहाँ पे आपको डिप्रिवेशन पॉइंट चाहिए, आपको मिलते हैं तो आप यस करेंगे इस वाले कॉलम में, ठीक है। फिर ये पूछ रहा है कि आपने स्कूलिंग कहाँ से की है, गवर्नमेंट से की है तो गवर्नमेंट, प्राइवेट से की है तो प्राइवेट। तो यहाँ पे हमने गवर्नमेंट कर दिया क्योंकि हमने 10th 12th government से किया है। उसके बाद ये पूछ रहा है कि are you a single girl child, your family without brother and sister, मतलब कि आप अपने परिवार में केवल एक ही गर्ल्स है, मतलब ना तो आपका कोई भाई है ना आपका कोई बहन है, रियल की बात है, ठीक है। तो आप यस कर सकते हैं, अदरवाइज़ आपको नो करना होगा, ठीक है। अब यहाँ पर ये पूछ रहा है अप्लाई फॉर। अब देखिए यहाँ पर ये तीन पूछेगा, प्रोग्राम ऑफ स्टडी में ये तीन आपको फील्ड देगा। जैसे यहाँ पे आ गया फर्स्ट फील्ड ऑफ स्टडी। अब जैसे इस स्टूडेंट ने वही दिया पेपर HUQP 18 वाला दिया है, मतलब पॉलिटिकल साइंस का दिया है। इसमें तीन कोर्स आपके, एक तो IR का है, दूसरा आपका PISM का है, तीसरा आपका POLM का है, पॉलिटिकल साइंस का, ठीक है। अब इस साल इन्होंने पॉलिटिकल साइंस दिया है क्योंकि POLM बहुत स्टूडेंट समझ नहीं पाते POLM क्या लिखा हुआ है, तो पॉलिटिकल साइंस इन्होंने पूरा लिख दिया फुल फॉर्म करके, ठीक है। तो अब अगर आपने देखिए दूसरा कोर्स दिया, जैसे अगर आपने फिलोसॉफी दिया है या ज्योग्राफी दिया है, तो उस कंडीशन में आपको एक ही फिल करना होगा क्योंकि आपका एक ही कोर्स है। लेकिन इन स्टूडेंट के पास तीन चांस होते हैं, ठीक है, तीन मौका, मतलब तीन ये कर सकते हैं फिर। हालांकि ऑप्शन तो सबको ही मिलता है, ये सबको ही मिलेगा, बट आप करेंगे कौन सा, जिसका पेपर दिया वही करेंगे ना। तो यहाँ पे हमने इसका फर्स्ट में कर दिया पॉलिटिकल साइंस, इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया हुआ है, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद फिर इसने सेकंड में किया है PISM, ठीक है। फिर इसने थर्ड में किया है IR sorry, ठीक है, ये तीनों इसने कर दिए। ओके, अब उसके बाद यहाँ पर ये पूछ रहा है आपका CUET का स्कोर कार्ड। यहाँ पे जैसे अगर आप पॉलिटिकल साइंस में दिए है पेपर तो आपका स्कोर आपको देना है, तीनों में सेम आएगा। अगर आपका 300 में से ये पूछ रहा है, 300 में से 260 आया तो तीनों में 260 होगा। जैसे इसका आया है 163 तो तीनों में इसका हमने 163 163 तीनों में सेम ही फिल किया है। आपको सेम ही फिल करना है, यहाँ आपको कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर ये पूछ रहा है आपका 10th का डिटेल, तो यहाँ पर आपको 10th का जो है वो डिटेल दे देना है, आपके बोर्ड का नाम, पासिंग स्टेटस ये आपको देना है। उसके बाद रोल नंबर है, यहाँ पर आपको ड्यूरेशन है तो 1 आ जाएगा, इसमें ऑल सब्जेक्ट आप लिख सकते हैं। यहाँ पे टोटल मार्क्स है, कितना आपको मिला है वो परसेंटेज ऑटोमेटिक ये ले लेगा गाइस। ओके, ऐसा ही फिर 12th का है, 12th में आपको बोर्ड का नाम देना है, वही आपको यहाँ पे देखिए आप सब्जेक्ट में वैसे सब्जेक्ट भी लिख सकते हैं, जैसे आपका हिस्ट्री था, ज्योग्राफी था, साइंस में था, तो आप वो सब्जेक्ट लिख सकते हैं। बट अगर पूरा नहीं आए तो शॉर्ट में लिख सकते हैं, नहीं तो फिर आप आर्ट साइंस कॉमर्स वैसे भी कर ही सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे यही सेम प्रोसेस है, अपना मार्क्स वगैरह देंगे। यहाँ पे अगर आपका CGPA में है तो यहाँ पे आप जो है मैक्सिमम CGPA डालेंगे, कितना आपको मिला है वो वाला CGPA डालेंगे और यहाँ पे ये ऑटोमेटिकली ले लेगा। परसेंटेज और CGPA दोनों में दिया हुआ है, जो आपका है उसी अनुसार आप देंगे। उसके बाद ग्रेजुएशन का पूछ रहा है तो ग्रेजुएशन में यहाँ पर अपेयरिंग में भी ले रहा है और पासिंग में भी ले रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ पर पास करके मतलब आपका रिजल्ट आ गया तो आप वैसे करेंगे और अपेयरिंग में है तो अपेयरिंग में करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम देना है और उसके बाद आपको वही आपको सेमेस्टर सिस्टम है या क्या है वो आपको यहाँ पर देना है और आपका ये रोल नंबर वगैरह यहाँ पर फिल करना है, ठीक है। अब यहाँ पे ऑप्शन एक आ रहा है यानी अदर क्वालिफिकेशन का, जैसे किसी ने मान लीजिए कि यहाँ पर BEd भी किया है BA के बाद तो वो कर सकता है, या फिर आप मान लीजिए कि कहीं से अभी कर रहे हैं, कॉलेज आपका चल रहा है तो आप उसको यहाँ पर कर सकते हैं, अदरवाइज इसको स्किप भी कर सकते हैं, ये मैंडेटरी नहीं है गाइस, ठीक है। अब उसके बाद ये पूछ रहा है कि आप JNU की किसी ग्रुप से है, BCD ये ग्रुप होता है एम्प्लॉयर के, ये अगर आप है तो येस करेंगे और नहीं तो नो करेंगे। हमने इसमें नो कर दिया। अब पूछ रहा है कि आपकी बॉडी पे कोई निशान है तो हम नो कर देंगे, कुछ भी नहीं। अगर आपके है तो आप लिख देना। आप JNU के स्टूडेंट है प्रेजेंट टाइम में, अगर जो लैंग्वेज वाले स्टूडेंट कर रहे हैं तो उनको तो यहाँ यस करना, आप नो करेंगे यहाँ पे अगर आप JNU के स्टूडेंट नहीं है तो। आप करंटली जो है किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं अभी तो आप यस कर सकते हैं, अदरवाइज़ नो करेंगे, ठीक है। आप एम्प्लॉयर है प्रेजेंटली तो यस, अदरवाइज़ नो, हम इसमें नो कर देंगे। उसके बाद ये फादर मदर का क्वालिफिकेशन पूछता है गाइस, तो आप प्लीज़ इसमें अपनी सुविधा के अनुसार डालें जो भी आपके फादर का क्वालिफिकेशन है। तो जैसे मदर वाले में हमने हाउस वाइफ कर दिया है और अगर आपके पेरेंट्स जॉब वगैरह करते हैं तो आप उस हिसाब से यहाँ पर कर सकते हैं गाइस, ठीक है। अब उसके बाद ये पूछेगा जितना भी डिटेल आपने दिया है सही है, जैसे name, father's name, mother's name, date of birth, gender, category, sub category, सब कुछ आपको यहाँ पर सही देना है गाइस, ओके। उसके बाद एग्री बटन पे क्लिक कर देना और सबमिट आपको कर देना, बस ये आपको करना है। उसके बाद आपको बस दो ही काम करने हैं, एक तो आपको फ़ोटो अपलोड करना है और एक आपको सिग्नेचर अपलोड करना है। ये दो चीज़ अपलोड करनी है। उसके बाद आपको पे ही करना है, डायरेक्टली आपको पे वाला ऑप्शन आ जाएगा, आप अपना फ़ीस पे कर सकते हैं। तो बस इस तरीके से आपका कंप्लीट जो प्रोसेस है वो रहने वाला है। मेन जो प्रोसेस है वो यही था जो मैंने अभी आपको बताया। बस उसके बाद तो आपको फ़ोटो अपलोड करना है और आपको पेमेंट करना है। अब आपको कोई भी डाउट होता है, आपको मेरा इंस्टाग्राम का जो आईडी है वो दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ आप फॉलो करके और मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूँगा गाइस, कोई दिक्कत नहीं है। कोई भी क्वेश्चन हो इस काउंसलिंग को लेके आप मुझे बेझिझक होकर मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। सो इस वीडियो में इतना ही, मैंने कंप्लीट डिटेल आपको बता दिया है। फिर भी कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपके कितने मार्क्स है, कौन सा सब्जेक्ट है, एक बार आप बता सकते हैं, मैं रिप्लाई करने का कोशिश करूंगा वहाँ पर पूरा, कोई दिक्कत नहीं है। सो इस वीडियो में इतना ही गाइस, वीडियो देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया।